आप सभी प्यारे छात्रों का आपके अपने परिवार में स्वागत है। आपका अपना परिवार quick tricks by Sahil sir. आपकी Sahil Express स्टेशन से चलते हुए आपके निर्धारित समय पर आपके यहाँ पहुंच चुकी है। तो यात्रीगण कृपया ध्यान दें कि इस ट्रेन में सवार होने का समय हो चुका है। Sahil Express में आपको पहला स्टेशन मिल रहा है परसेंटेज। आज हम आपको परसेंटेज पूरा घुमाएंगे। यह एक टूर है जिस टूर के साथ में आप अपने alp एग्जाम को क्रैक कर सकते हो। कई सारे स्टूडेंट्स की एक आ, हमेशा से एक प्रश्न रहा है कि क्या सर हम इस बैच से गणित सीख सकते हैं? नहीं भाई, आप इससे alp निकाल सकते हो। आपको alp निकालने में तकलीफ नहीं आएगी। अगर आपको गणित सीखनी है तो आप फाउंडेशन बैच से सीख सकते हो। जो भी ऑनेस्टी है वो बात बता रहा हूं मैं आप लोगों को। कई सारे बच्चों के मन में ये डाउट रहता है, तो क्या सर हम यहां से alp निकाल लेंगे? तो मैं आपको जवाब दूंगा कि हंड्रेड परसेंट निकाल लोगे, और आप सभी लोगों को मैं उसी के हिसाब से चीजें कराने वाला हूं। यही मेरा एक प्रोसीजर भी है। इस बार का यही तरीका है कि आपको उस तरह से एग्जाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन दी जाए जिससे कि आपका एग्जाम में एक भी क्वेश्चन ना छूटे। आप लोगों को Sahil Express में बैठकर कैसा लगा जल्दी से मुझे बताइए। सभी लोग अपनी अपनी टिकट कटवा लीजिए, जो कोई भी यात्री बिना टिकट यात्रा नहीं करेगा। चलिएगा, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार में। आपको आज सुबह हरीश एक्सप्रेस ने पाचन तंत्र के बारे में पढ़ाया, आकाश एक्सप्रेस ने घड़ी का यूज सिखाया, Sahil Express आपको परसेंटेज का हिसाब सिखाएगी। आइएगा स्टार्ट करते हैं आज की इस खूबसूरत सी क्लास को। आपको पता है कि मैं इस सेशन में जो एक्सप्रेस बैच अपना चलेगा, हम टॉपिक वाइज टॉपिक्स प्रैक्टिस करेंगे, कंसेप्ट भी करेंगे। कई बच्चों के दिमाग में यह था कि सर कंसेप्ट, यार आपको पता है कि जिस तरह से जिस तरह से शिव शक्ति के बिना अधूरी है, उस तरह से साहिल सर बिना कंसेप्ट के भी अधूरे हैं। अगर मैं टॉपिक वाइज प्रैक्टिस लिख रहा हूं तो इसका मतलब आप ये समझ के चलिए कि कंसेप्ट भी मैं दूंगा, तो किसी बच्चे के दिमाग में किसी तरह का डाउट नहीं आए। लेकिन मैं आपको फिर बोलूंगा कि गणित को कंठस्थ करना है, आप फाउंडेशन ज्वाइन करिए बिना किसी दिक्कत के। alp निकालना है तो आप सभी का स्वागत है, क्योंकि मैं यहां पर alp के ही क्वेश्चन कराऊंगा, alp के ही एक्सपेक्टेड करवाऊंगा जो मैंने बनाए हैं alp के लिए, और उसी के pyq करवाऊंगा। पिछले दो दिनों में मैंने परसेंटेज के लगभग सत्तर से अस्सी क्वेश्चन बनाए हैं एक्सपेक्टेड के तौर पर, जिन्हें मैं यहां पर दूंगा, फिर आगे भी दूंगा। बहुत सारी जगह मुझे प्रैक्टिस करानी है आपको, सिलेक्शन वाली, वही वाली। हाँ, मेरी रणनीति बहुत क्लियर है। परसेंटेज हम पांच दिन चलाएंगे तो पांच दिन चलाएंगे, उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस छह दिन चलाएंगे तो छह दिन चलाएंगे, सर ऊपर नीचे हो जाएगा, सत्तर दिन सौ दिन भी हो जाएंगे, वो सब चलता रहेगा। क्योंकि आपको पता है कि जब मैं पढ़ाना शुरू करता हूं तो डूब जाता हूं, हाँ, ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है। चलिए, तो आपको नया टाइम टेबल पता लग ही गया होगा। हरीश एक्सप्रेस सुबह नौ बजे चली थी, आकाश एक्सप्रेस सुबह दस बजे और Sahil Express प्रातः ग्यारह बजे आपके स्टेशन पर आएगी और आप सभी लोगों को सफलता की ओर ले जाएगी, ठीक है। इसके साथ साथ शाम की शिफ्ट में आपकी क्लासेस कैसे चलेंगी, बीच में गैप आता है आपके लिए। शाम को हम आपको इंडिया की बेस्ट प्रैक्टिस भी देंगे जो कि आपको एग्जाम निकालने के लिए सफिशिएंट है। ये alp के लिए नहीं है, सभी के लिए है, लेकिन alp के रिलेटेबल क्वेश्चंस भी कराएंगे और बाकी एग्जाम से रिलेटेड भी क्वेश्चन करवाएंगे, जहां पर आप मिक्स क्वेश्चन करने वाले हैं, सब कुछ करने वाले हैं, एग्जाम वाली फीलिंग आपकी आएगी। सीटीएम तीन बजे होगा, तो आज दोपहर में सीटीएम आपका तीन बजे होगा, ध्यान रखना, जो बच्चे सीटीएम के हैं उनको पता रहना चाहिए। सीटीआर छह बजे होगा शाम को और सीटीएस दस बजे होगा रात को। तो पूरा आपको टाइम भी मिलेगा रिवीजन का। टॉपिक वाइज यहां सुबह कवर करोगे नौ दस ग्यारह और तीन छह दस आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो हर बच्चे के लिए हर कुछ है, ठीक है मेरे दोस्तों। हाँ, और सीटीएम का ये ऐसा थंबनेल है, आपको पता है। आपकी टेलीग्राम पर math by Sahil sir Telegram channel पर और quick tricks by Sahil sir official Telegram channel पर, दोनों पर आपको पीडीएफ अपडेट हो जाएंगी टाइम से ही, ठीक है। चलिए, आप लोगों को मैंने गिफ्ट भी दिया था, दिल से आभार भी प्रकट किया था वन मिलियन फैमिली होने पर। गिफ्ट ये है कि आप लोगों को जो मेरा फाउंडेशन बैच है, जो ज्वाइन हर किसी को करना है, सर क्यों करना है? क्योंकि उसमें वो है जो आपको दोबारा कभी पैसा नहीं खर्च करवाएगा। अगर आप करना भी चाहते हो तो नहीं करना है, कभी जिंदगी में नहीं खर्च करना है। तो quick tricks by Sahil sir app पर ये आज लास्ट डेट है ना, रात को मैं प्राइस बढ़ा दूंगा। लास्ट डेट है रात को बारह बजे, रात को बारह बजे प्राइस आपकी बढ़ जाएगी। अभी पांच सौ निन्यानवे का मिलेगा रात को बारह बजे तक। तो आप जिनको भी लेना है, ईमानदारी से जो कंटेंट है वो आपको कोई नहीं पढ़ाएगा पूरे यूट्यूब पर। तो यूट्यूब पर तो क्या मतलब पेड में भी कोई नहीं पढ़ाएगा, ये ध्यान रखना। पेड कोर्स के अंदर जाओगे तो आपको मेरा मैथ फाउंडेशन बैच अलग से लेना है, वो मिल जाएगा, कूपन अलग से लग जाएंगे। आरआरबी में आपको ये सारे बैच मिलेंगे, जीके भी मिलेगा, बेसिक साइंस इंजीनियरिंग भी मिलेगा। जीके इसमें लिखा नहीं है, वो मिल जाएगा। और इसी है ना, तो इसमें अभी ऑफर चल रहा है, आप किसी भी इंडिविजुअल बैच को लेते हो और मैथ रीजनिंग जीएस तो वो भी है और आरआरबी पर भी है। चलिए, अपनी एप्लीकेशन है quick tricks by Sahil sir, उस पर जुड़ जाना। टेस्ट सीरीज के लिए अपनी एप्लीकेशन है क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज, तो वहां टेस्ट सीरीज मिल जाएगी आपको। चलिए अब स्टार्ट करें। सर बुक कौन सा लें? देखो वैसे मैं बताऊं, अभी बुक लेने की कोई जरूरत नहीं है आपको। क्यों नहीं है बताओ? क्योंकि भाई इतना कंटेंट मैं दूंगा, अभी तो शुरुआत हुई है भाई, अभी फॉर्म भरा है आप लोगों ने। इतना प्यारे तरीके से डिजाइन किया गया है ना सिलेक्शन, इतना प्यारे तरीके से सिलेक्शन डिजाइन किया गया है कि बस आप शिद्दत से पढ़ लो, आप बस मन लगाकर पढ़ लो, मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपको मजा आ जाएगा, ये मेरी गारंटी है। बाकी फिर आप लोग देखो भटक सकते हो तो भटक लो, क्योंकि अब आपका समय आ चुका है तैयारी करने का, और यही तैयारी आपकी टेक्नीशियन में, यही तैयारी आपकी एनटीपीसी में सब जगह काम आने वाली है। तो आइएगा, सीटीएम तीन बजे होगा भाई, है ना, तो कृपया करके सीटीएम में बहुत सारा प्यार दीजिएगा। अभी हम टॉपिक वाइज शुरू कर रहे हैं आपका, ठीक है, Sahil Express.
आपके लिए प्यारा सा मोटिवेशन है, कमजोरी सब में होती है, मगर कमजोर सिर्फ वो होता है जिसे अपनी ताकत पर भरोसा ही नहीं होता। तो आप लोगों की कमजोरी मैं समझता हूं और आप लोगों की कमजोरी को ताकत बनाने की भी तजुर्बा मैं रखता हूं, बट आप अपनी कमजोरी अगर ये रखेंगे कि सर मैं कंटिन्यू नहीं पढ़ सकता, मुझे है ना आ, मतलब बहुत ज्यादा टाइम नहीं पढ़ना, तो बेटा वो ज्यादा टाइम क्या है ये बताओ। ज्यादा टाइम वो है जब आप एक बार अच्छे से नहीं पढ़ोगे और बार बार पढ़ के सिलेक्शन नहीं होगा, फिर चार पांच साल बैठे हो ऐसी ठाली, वो बोझ होता है घर वालों पर। छह महीने मेहनत कर लो, छह महीने मेहनत कर लो, आप सिलेक्शन दे लोगे, गारंटी है मेरी। वो बहुत कम होते हैं लोग छह महीने लगातार मेहनत करने वाले। ठीक है, चलिए आइएगा स्टार्ट करते हैं अपना सेशन परसेंटेज। आ जाओ। तो नॉर्मली परसेंटेज जब आप समझते हो तो परसेंटेज का क्या मतलब होता है, कमेंट में एक एक चीजें लिख के बताना, क्योंकि कई बच्चों को कई सारी जगह मैंने पहले भी पढ़ाया हुआ है, पेड़ में भी पढ़ाया हुआ है, हर जगह पढ़ाया हुआ है, पता होगा, लेकिन उसके बाद भी क्या कुछ हम नया सीख सकते हैं और कैसे हम परसेंटेज की थ्योरी रिवाइज कर सकते हैं, उन सब पर भी फोकस करेंगे। तो सबसे पहले मुझे बताओ कि परसेंटेज क्या होता है। बस एक चीज है, बताओ सर परसेंटेज एक चिन्ह है, एक सिंबल है, एक आपका ये सिंबल है, और इस सिंबल का क्या मतलब है किसी को पता है क्या? अरे इतना दिन आपने पढ़ लिया होगा, आपको सिंबल का मतलब तो पता होगा, नहीं पता कोई बात नहीं, हर उस बच्चे को सिखाना मेरा काम है जिसको नहीं पता। एक बटे सौ, तो कहने का मतलब ये एक सिंबल है, अगर किसी के साथ भी लग गया ना तो वो कहेगा भाई मेरी वैल्यू एक बटे सौ है, पर हंड्रेड, पर हंड्रेड, एक सौ, एक बटे सौ, प्रतिशत, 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 यानी कि सौ का एक बटे मतलब सौवां हिस्सा, किसी भी संख्या का सौवां हिस्सा बोलते हैं अपन इस परसेंटेज को। ये सारी दुनिया जानती है इस बात को। ठीक है सर, हम भी जान लेंगे, अच्छी बात है। अगर मैं आपसे बोलता हूं कि बताओ भैया 67 परसेंटेज है, इसको फ्रैक्शन में बदलो। अरे भाई हमें और तुम्हें नहीं आता, मैंने बताया कि परसेंटेज एक बटे सौ होता है, तो आप ये कहोगे कि भाई तेरा मतलब तू परसेंटेज हटाना चाहता है ना? मैंने कहा हाँ भाई मैं तो यही चाहता हूं। तो बोले भाई ऐसा कर देना, तूने तो बताया था कि परसेंटेज की वैल्यू कितनी है, एक बटे सौ है, तो सड़सठ बटे सौ। यानी कि हम अगर बच्चे हैं और हमें नहीं आती परसेंटेज टू फ्रैक्शन कन्वर्जन भी, यानी कि मुझे नहीं आता प्रतिशत से भिन्न में कैसे बदला जाता है, बट मेरे को यह तो आता है कि परसेंटेज को एक बटे सौ कहते हैं, ये तो सारी दुनिया जानती है। चलिए अगर मैं बोल दूं कि सड़सठ परसेंट की वृद्धि कर दो, अगर मैं बोल दूं सड़सठ परसेंट की वृद्धि कर दो, तो वृद्धि यानी कि इंक्रीमेंट, वृद्धि का मतलब होता है इंक्रीमेंट, वृद्धि का मतलब होता है इंक्रीमेंट। अब इंक्रीमेंट मैं किसमें करूंगा भाई? आपका जो नीचे वाला जो हर होता है, जिसको हिंदी में हर बोलते हैं और इंग्लिश में बोलते हैं डिनोमिनेटर, इंग्लिश में बोलते हैं डिनोमिनेटर। तो हमेशा यह ध्यान रखना कि जो आपका हर होगा, जो आपका डिनोमिनेटर होगा, वही आपका बेस होगा। वो जो डिनोमिनेटर होगा, जो हर होगा, वही आपका बेस होगा।
बेस का मतलब वही आपका आधार होगा, आधार का मतलब वही सब कुछ होगा। यानी कि अगर आपसे बोला जाए कि वृद्धि कर दो, अगर आपसे बोला जाए कि इंक्रीमेंट कर दो, तो 100 में ही 67 को जोड़ना पड़ता है, तब जाके आप ये कह सकते हो कि 100 अगर मेरा बेस है तो आपका 167 हो गया बढ़कर, ये बढ़कर इंक्री हो, इंक्रीज होकर 167 हो गया। अब ये नॉर्मल है, इसमें कोई बड़ी बात थोड़ी ना है गुरुजी, बात तो उचित है। अगर मैं कहूँ बढ़ा कितना, तो बढ़ा आप बोलोगे 67 बढ़ा। क्यों? क्योंकि 100 का 67 बढ़ा है, 100 का 67, किसका? 100 का। तो हमेशा याद एक बात रखना आप लोग कि जो आधार होता है वो का बोलता है, किसका? 100 का। किससे? 100 से। क्या बढ़ा? कौन? 67। कितना हो गया? 167 बढ़कर हो गया। तो हर चीज की जवाब अगर आपका 100 के रेस्पेक्ट में आ रहा हो, इसलिए इसको आधार कहा जाता है। बात समझ में आ गई? तो सर जी इसका मतलब हम किसी भी संख्या में अगर परसेंटेज को गुणा कर दें, हाँ ये परसेंटेज कोई फेविकॉल का जोड़ थोड़ी है, ये गुणा हुआ है। जैसे कि मैं अगर आपसे बात करूँ कि मैंने ये लिख दिया आपके सामने, आ, लिख दिया मैंने 77 परसेंटेज, तो मेरे मालिक ये, ये है 77 गुणा परसेंटेज, 77 गुणा परसेंटेज, और 77 और परसेंटेज को कहते हैं हम 1/100, इसलिए इसको 77/100 लिखते हैं। सर आप ऐसी टेढ़ी मेढ़ी क्यों लिखा रहे हो? मैं इसलिए टेढ़ी मेढ़ी लिखा रहा हूं परसेंटेज, जिससे कि आपको अंदाज लगे कि होता कुछ भी नहीं है, सिर्फ परसेंटेज को 1/100 कहा जाता है, ये मतलब है। चलिए बहुत अच्छी बात है सर। और ये जो 100 है ये क्या है? ये 100 ही आपका बेस है, ये 100 ही आपका आधार है, ये 100 ही आपका सब कुछ है। बहुत अच्छी पॉइंट है सर। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पर, दूसरे बिंदु पर। आइए भैया, दूसरा पॉइंट क्या है उसे आपके सामने रखना मेरा प्रश्न बनता है। थोड़ा सा अब एंजॉय करते हैं ना, आ जाइए। अगर मैं बात करना चाहूँ कि मेरा 100% क्या होता है फ्रैक्शन में, जल्दी जल्दी बताना एक एक करके, है ना। जो पहले जो, जो हम लिखते हैं ना, जो हमें याद है, उनको फटाफट से आपको आती हैं तो रिवीजन करना, जिनको नहीं आती है वो मैं बताऊँगा, पूरा अच्छे से बताऊँगा, आप लोगों को कोई समस्या आने नहीं दूँगा। ये मेरा वादा है मेरे दोस्तों, ये मेरा वादा है। 100% को अगर आप फ्रैक्शन में बदलोगे तो 100% को फिर वही वाली बात कहते हो सर आप, मैं तो वही बात कहूँगा बार बार कि भैया 1/100 यानी कि 1, ठीक है। इसके बाद आप क्या करते हो, इसके बाद आप देखते हो 50%, नॉर्मली बात है ये तो, एक पिज्जा होता है, पिज्जा 100% होता है, 100% का 1/100वां हिस्सा लेते हैं, उसको हम ये बोलते हैं फ्रैक्शन।
और कोई भी संख्या जो पूरी होती है ना वो हंड्रेड परसेंट होती है, ये होती है भिन्न। एक भिन्न ही तो है, एक आपका फ्रैक्शन पार्ट ही तो है। भैया एक बार दबाकर लाइक शेयर कर दीजिए, रुकना नहीं है। मैं ऐसा पढ़ाऊंगा, ऐसा पढ़ाऊंगा कि आपको मजा आ जाएगा। ये शुरुआत है अभी, और ये ध्यान रखना हर चैप्टर कंप्लीट होगा। सर समय की कोई लिमिट नहीं है यार, हमारे यहां समय की लिमिट नहीं होती, क्योंकि जब मैं उतरता हूं देने के लिए तो आपको बस लेना है, आपको ये नहीं सोचना है कि पेपर में क्या आएगा, पेपर में जो आएगा जो पढ़ाऊंगा, ये बात ध्यान रखना दिमाग में। आप समझे बात को? चलिए आइए, अब पचास परसेंट, पचास परसेंट को देखो, परसेंटेज को एक बटे सौ कहा गया, परसेंटेज को एक बटे सौ का मैंने कहा ना भैया गुणा में होता है, ये परसेंटेज का सिंबल ही एक बटे सौ है तो गुणा में होता है, यानी कि एक बटे दो हिस्सा हो जाएगा। पच्चीस परसेंट सारी दुनिया जानत है, अरे जानने दो ना दुनिया को, दुनिया के जानने से क्या होता है, हर चीज आनी चाहिए, जिनको आता है वो बस उड़ाते रहे मेरे साथ में। एक बटे चार प्रैक्टिस भी करेंगे, जो चीज आज सिखाऊंगा उसकी प्रैक्टिस भी कराऊंगा, ये ध्यान रखना। तो इसलिए पढ़ा रहा हूं कि आप पढ़ें पहले और फिर सीखें और फिर प्रैक्टिस करें, और क्लास लंबी भी जाएगी, समझे, क्लास लंबी भी जाएगी, बस मन लगाकर चुपचाप पढ़ लेना, ठीक है। चलिए, तो सर अच्छा लग रहा है यहां तक तो, मैंने कहा यार बात अच्छी है, पच्चीस परसेंट को एक बटे चार कह दिया। अच्छा अगर साढ़े बारह परसेंट आ जाए तो, अब आ जाइए देखिए, तो कॉमन सेंस वाली बात है, साढ़े बारह क्या है, इसका आधा है, अब इसका आधा करोगे ना तो वो एक बटे आठ हो जाएगा। तो कभी किसी भिन्न का अगर आधा करते हो तो नीचे ही गुणा होता है, आधा मतलब एक बटे दो का गुणा होगा तो एक बटे आठ हो जाएगा, वो वैसे भी दिख रहा है आपको। चलिए, तो ये आप नॉर्मल प्रोसीजर देख रहे हो ना कि भाई एक बटे सौ ही तो कर रहे हैं हम बार बार, इससे बन रहा है। अब फटाफट से एक टेबल लिख लेते हैं, अब फटाफट से इधर आइए, हाँ टेबल लिख लेते हैं। कई बच्चे कह रहे हैं सर स्पीड बढ़ाओ, स्पीड बढ़ जाएगी भाई, लेकिन पहले बेस तो बना लो परसेंटेज का क्या होता है क्या नहीं होता है, है ना, वो अपने आप हो जाएगा सब, है ना, चिंता मत करो, लेकिन तरीके से सीख लो, है ना। पहले आ जाओ, अब टेबल बना लो एक, हम डायरेक्ट जो परसेंटेज से फ्रैक्शन है वो करना सीख रहे हैं ना। चलिए, तो हमेशा जो हमारा ए, जैसे मान लो मैंने लिखा सर एक है, ठीक है, एक कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है, नोट कर लिया, लिखते जाना। एक बटे दो आपका पचास परसेंट होता है, एक बटे तीन आपका तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंटेज होता है, और इसको आप तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंटेज भी बोल सकते हो। और ये आपका इम्पोर्टेंट है, जो आपके रेलवे में आते हैं ना फ्रैक्शन, वो सारे अभी मैं लिखा दूंगा जो रेलवे में आते हैं ना, ध्यान रखना, मैं पूरा रेलवे ओरिएंटेड ही आपको क्लास दे रहा हूं, ये ध्यान रखना प्लीज। कंप्लीट पढ़ना है आप फाउंडेशन की तरफ जा सकते हैं, जाइएगा, ठीक है। एक बटे चार, एक बटे चार की बात हम करते हैं, पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, ठीक है। अ, अगर मैं एक बटे पांच की बात करना चाहूं तो एक बटे पांच की बात अगर हम करेंगे तो ट्वेंटी परसेंट, नाटक नहीं हो रहा है ये, ये केवल और केवल एक कन्वर्जन हो रहा है जो आपको दिख भी रहा होगा कि कभी भी अगर फ्रैक्शन वैल्यू को, कभी भी अगर फ्रैक्शन वैल्यू को परसेंटेज में बदलना है तो सौ का गुणा करना पड़ेगा। सर ये कहाँ से आ गया? ये वहीं से आया कि अगर परसेंटेज वैल्यू को फ्रैक्शन में लिखना है तो एक बटे सौ फ्रैक्शन पार्ट होता है। अरे हाँ यार ये तो वही है, तो बस यार अब क्रॉस मल्टीप्लाई तो करना पड़ेगा ना। तो ये दोनों फॉर्मूले एक दूसरे से ही आए हैं, है ना। फ्रैक्शन का मतलब भिन्न होता है तो कोई दिक्कत मत लेना है ना, अगर किसी को दिक्कत है तो लिख लेना भैया कॉपी में, है ना। फ्रैक्शन का मतलब भिन्न होता है। तो मैं क्या कर रहा हूं, एक दो एग्जाम्पल आपको बता देता हूं। जैसे कि मैंने लिखा एक बटे पांच, इस एक बटे पांच को अगर परसेंटेज में बदल रहा हूं तो सौ का गुणा करूंगा और सौ का गुणा करने का मतलब हो गया बीस परसेंटेज। अगर मैं लिख रहा हूं एक बटे चार, एक बटे चार को अगर मैं सौ से गुणा कर रहा हूं तो ये कितना हो गया पच्चीस परसेंटेज, है ना। अब ये समझ में आ रहा है ना, तो फटाफट से एक बार मैं लिखा देता हूं आपको और आपको ये समझा समझा के लिखाना चाहता हूं। चलिए अब एक बटे छह क्या होता है, जो इंपॉर्टेंट रहेगा उसके ऊपर मैं आ, ग्रीन टिक लगा दूंगा, जो मुझे लगता है कि यार ये आना चाहिए, ठीक है। एक बटे छह सोलह पॉइंट छियासठ, एक बटे सात चौदह पॉइंट अट्ठाईस परसेंटेज होता है एक बटे सात का। सोलह पॉइंट छियासठ को ऐसे भी लिखा जाता है, जो पेपर में कई कई बार बता देते हैं आपको, सोलह सही दो बटे तीन, तो ये इसका ये भी आना चाहिए। सर हमें नहीं आएंगे तो हमें क्या पेपर क्वेश्चन नहीं बनेगा? तब भी बन जाएगा। सर क्यों लिखा रहे हो? अगर आ गया जल्दी तो पेपर में जल्दी क्वेश्चन बन जाएगा, इसलिए लिखा रहा हूं, वरना फिर आपको ये सॉल्व करके एक बटे सौ करके सॉल्व करना पड़ेगा, तो एक बटे छह आ जाएगा। तो सर ये हमें लिखना जरूरी है? हाँ लिख सकते हो, मतलब बुराई नहीं है इसमें। चौदह सही दो बटे सात, ठीक है। हाँ अब इसमें बात करता हूं मैं एक बटे आठ की। एक बटे आठ क्या होता है? एक बटे आठ को लिख देंगे हम साढ़े बारह, एक बटे नौ को हम लिख देंगे ग्यारह पॉइंट ग्यारह, एक बटे दस को हम लिख देंगे दस परसेंट। बस आप जिनको आता है ना वो रिवीजन करना बस। एक बटे ग्यारह को हम लिख देंगे nine point zero nine percentage, एक बटे बारह को हम लिख देंगे eight point three three and eight सही वन बाई थ्री परसेंटेज, ठीक है। एक बटे तेरह आता है कई बार, ये होता है sir seven point six nine percentage, है ना। इसको भी आप बदल सकते हो, जैसे एक बटे तेरह को मैं परसेंटेज में लिखना चाहता हूँ तो सौ बटे तेरह लिख दिया, तो मैंने देखा सर तेरह सत्ते इक्यानवे हो गया और इक्यानवे ये हो गया नौ बटे तेरह परसेंटेज, सात सही नौ बटे तेरह परसेंटेज, सात सही नौ बटे तेरह परसेंटेज, ठीक है my dear, समझ में आ गई बात आपको? चलिए, और एक बटे चौदह भी लिख लो, एक बटे चौदह हो जाएगा कितना, seven one by seven percentage, seven one by seven percentage, जिसको हम कह सकते हैं कितना, सेवन पॉइंट वन फोर प्रतिशत, सेवन पॉइंट वन फोर परसेंटेज।
ठीक है, चलिए ठीक है, तो प्लीज इनको एक बार नोट कर लो, आप बस नोट कर लो। सर मुझे नहीं आया एक भी समझ में, नोट कर लो बस एक बार, अब सब आएगा, अगले स्टेप में चलेंगे तब सब आ जाएगा। ठीक है, बस इसको नोट करो एक बार, क्योंकि मैं अब समझा रहा हूं तो उसी तरह से समझाऊंगा ना पूरा, तभी तो मैं आपको देखो ये सारे क्वेश्चंस मैं आज ही कराऊंगा। हाँ ये वाले, ये सब टाइप के क्वेश्चन के, लेकिन करेंगे कैसे हम, जैसे सब मान लो सोलह पॉइंट छियासठ आ गया तो भाई आपको पता रहेगा कि सोलह सोलह पॉइंट छियासठ को एक बटे छह कहते हैं महाराज, तो ही तो आप कर पाओगे, वरना फिर मैं कैसे बताऊंगा, इसलिए मैं पढ़ा रहा हूं आपको, है ना। तो जो आते हैं वही है ना। हाँ ठीक है, तो थोड़ा सा एक बार ओवरव्यू आ जाएगा तो अपना बाकी सारे चैप्टर्स को तरीके से चलाना आसान रहेगा थोड़ा। ठीक है, चलिए ओके, आइए अब आते हैं आगे, अब आते हैं आगे। ओके ग्रेट, अब मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूं कि अगर मान लो, अगर मैं 83 वन बाई थ्री परसेंटेज लिख रहा हूं आप लोगों के लिए, मैं नहीं जानता, देखो मैं नहीं जानता कि आप इसे कन्वर्ट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, बट मैं आपसे कहता हूं इसको कन्वर्ट करो मेरे लिए, एक बार कर लो यार कन्वर्ट। ठीक है, मैंने आपसे कह दिया कि भैया आप है ना अट्ठाईस सही चार बटे सात, इसको एक बार फ्रैक्शन में बदलना, मैं बोल रहा हूं बदलो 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 तो सही। सर कैसे बदलें, तरीका वही है, सिंपल सोबर सा। मैं आपसे बोलता हूं कि 37.5 परसेंटेज को फ्रैक्शन में बदलो। मैं आपसे बोलता हूं सर जी 6.25 परसेंटेज को फ्रैक्शन में बदल दो। मैं आपसे बोलता हूं 15.38% को फ्रैक्शन में बदल दो। सर हमें तो नहीं आता है, परेशान मत होइए, परेशान होने के लिए थोड़ी पढ़ा रहे हैं, परेशान नहीं होने के लिए पढ़ा रहे हैं ना। हाँ, जो समय लगेगा उस समय का यूटिलाइज करना सीखेंगे हम। चलिए अब देखिए सर मुझे नहीं आता, मैंने कहा मैं सिखा दूंगा। जब मैं इसको सॉल्व कर रहा हूं तो ये निकल कर आ रहा है दो सौ उनचास और दो सौ पचास, दो सौ पचास बटे तीन परसेंटेज। इसको हम कह सकते हैं कि दो सौ पचास बटे तीन सौ, और जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो पाँच बटे छः आ गया। जब बार बार पढ़ लेते हो तो आपको लगता होगा सर ये सब आता है क्यों पढ़ा रहे हैं, बट यही कह सकते हैं कि यही बेस है, यही सब कुछ है। ये मजबूत नहीं होगा फिर आगे आपको तकलीफ होगी, तो मैं वो चाहता नहीं हूं, क्योंकि जब मैं आगे चीजें और भी आपको रिवाइज कराऊंगा तो तकलीफ नहीं चाहता हूं, इसलिए मैं आपको ये तकलीफ अभी से दूर कर रहा हूं आपकी। अट्ठाईस, दो सेकंड एक्स्ट्रा लग सकते हैं अगर नहीं आता तो। मान लो नहीं आता तो क्या करोगे सर, सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस और छप्पन, वन नाइन्टी सिक्स और दो सौ बटे सात, दो सौ बटे सात परसेंटेज। और मैंने आपको क्या बोला, परसेंटेज का मतलब क्या होता है, परसेंटेज का मतलब ही एक बटे सौ होता है।
तो परेशानी ये नहीं है कि आप रट नहीं रहे हो, परेशानी ये है कि मान लो सॉल्व करना आ गया तो रटने वाली परेशानी दूर हो जाती है। ये क्या है, मुझे पता है ये साढ़े बारह का तीन गुना है। अगर आप ये समझ लेते हो कि ये साढ़े बारह परसेंटेज का तीन गुना है तो आपको पता है साढ़े बारह कितना होता है, एक बटे आठ होता है। साढ़े बारह क्या है, साढ़े बारह बोरा एक बटे आठ, तो उसका कितना है सर, ये तीन गुना है, तीन बटे आठ। फ्रैक्शन वैल्यू आनी चाहिए, देखो तभी क्वेश्चन हो पाएगा। छह पॉइंट पच्चीस परसेंट कितना होता है, छह पॉइंट पच्चीस परसेंट, साढ़े बारह का भी आधा है यानी कि एक बटे सोलह, ये दो बटे तेरह। कैसे सर, मैं बताता हूं कैसे, मुझे पता है इसलिए आपको लग रहा होगा अरे आपको तो पता है सर आप तो कर रहे हो। नहीं, मैं बच्चों के लिए सोचकर बता रहा हूं कि इस वाले क्वेश्चन में आना चाहिए था आपको कि यार ये दो बटे तेरह होता है, ठीक है, दो बटे तेरह होता है तो होता है। कैसे, सेवन पॉइंट सिक्स नाइन का टू टाइम्स है ये, हाँ चलिए। तो अब आप मुझे बताओ कि क्या आप किसी भी परसेंटेज को, जैसे कि मैं बोलता हूं sixty six point six six percentage है, इसको फ्रैक्शन में बदलना, बदलो sixty six point six six percentage को फ्रैक्शन में बदला, sixty six two by three, ये कितना हो गया, दो सौ बटे तीन, दो सौ बटे तीन परसेंटेज। और इसको कहते क्या है, इसको कहते हैं दो बटे तीन, कहते दो बटे तीन है, आता होगा, कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आप, मैं बोलता हूं कि ये बताओ 67.5 परसेंटेज क्या होता है। गलती करने वाले बहुत होते हैं, 62.5 कितना होता है, और वो चीज मैं आपको सिखाऊंगा जहां कंफ्यूजन आपको रहेगा। तो मैं आपको ये स्पष्ट कर देता हूं कि रटना तो नहीं है यार, इन्हीं में से पेपर में आते हैं आपके। एक बार आप करिए, नॉर्मल क्वेश्चन है। अब बच्चा बहुत गलतियां करेगा यहां पर, क्योंकि उनको क्या कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है उनके लिए। वो चाहे दस जगह पढ़ के भी आए होंगे या हमारे से भी पढ़ रहे होंगे तो भी रहता है। रिवीजन बहुत मांगती हैं चीजें, इसलिए तो मैं रिवीजन करवा भी रहा हूं, मजाक थोड़ी है यार, चीजें तो करनी पड़ेंगी, बार बार करते रहोगे तो ही होगा। इसलिए तो भाई हम जैसे टीचरों की जरूरत पड़ती है कि आप पढ़ तो रहे हो, आपको आता है, लेकिन ये मन में आता है आपको कि यार मेरे को आता है होगा यार, नहीं भाई आप फंस जाओगे दो मिनट में, इसलिए बार बार रिवीजन करना होता है, यही इसलिए काम, काम की चीज है। तो अब आपको मैं जो सिखा रहा हूं वो काम का है। देखिए 67.5, तो मैं इसको लिखूंगा छह सौ पचहत्तर बटे एक हजार। ये एक हजार कहां से आ गया, ये पॉइंट पांच का भी एक जीरो और परसेंटेज के दो जीरो, पांच से काटूंगा तो पाँच एकम पाँच और अपना ये क्या नाम है, पाँच एकम पाँच बचा एक, पाँच तिया पंद्रह और पचम पच्चीस और ये हो गया दो सौ और फिर पाँच से काट दूंगा सत्ताईस बटे चालीस। तो ये सत्ताईस बटे चालीस होगा और गलती से ये मत कर देना सत्ताईस बटे, ये भी कर लोगे तो ये तो साफ साफ पता लग ही रहा है अपन को। सर कैसे पता लग रहा है? अगर चुन्नी सी भी नॉलेज है कि सर छह पॉइंट पच्चीस परसेंट अगर एक बटे सोलह है तो इसमें दस का गुणा कर दूं, क्या बात है सर, क्योंकि जैसे ही आप इसमें दस का गुणा करोगे तो ये बासठ पॉइंट पांच बन जाएगा, पांच बटे आठ। मेरी बातें समझ में आती या नहीं आती? या सिर्फ और सिर्फ आपको लगता कि साहिल सर तो ऐसी बोलती? साहिल सर कुछ भी ऐसे नहीं बोलती है, साहिल सर जो बोलती है वो सही बोलती है भाई, समझ रहे हैं बात को? हाँ, तो ये चीजें आप समझ लीजिए कि आप तोड़ तोड़ कर सीखोगे ज्यादा अच्छा लगेगा। सर और सिखाओ, अब मजा आने लग रहा है। क्यों नहीं आएगा मजा? मजा लाने के लिए तो पढ़ा रहे हैं। चलो सर अच्छी बात है, अब आ जाओ और सिखाता हूं आपको बहुत बढ़िया चीज जो आपको कंफ्यूज कर सकती है, हम नहीं होने देंगे लेकिन आपको। जैसे कि कल को मान लो पांच परसेंट की वैल्यू आपसे मैंने बोल दी, भैया पांच परसेंट आपका एक बटे बीस होता है भाई। तो अब आप मेरे को बताओ कि अगर मैं ढाई परसेंट निकालूंगा तो क्या होगा, कॉमन सेंस लगाकर। मैं अभी आपको पहले भी समझा चुका हूं कि आधा कर रहे हो परसेंटेज, अगर आधा कर रहे हो परसेंटेज, अगर आप आधा कर रहे हो तो आधा करो ना भाई, एक बटे बीस का आधा एक बटे चालीस, एक बटे बीस का आधा एक बटे चालीस, एक बटे बीस का आधा एक बटे चालीस। कोई दिक्कत? कोनो दिक्कत तो नहीं भाई? दबाकर लाइक शेयर चाहिए इसमें, हाँ मजाक नहीं है, चीजें बहुत प्यारी लेकर चलूंगा, ये मेरा वादा है। और आप सभी लोगों से मैं ये कहना चाहता हूं कि तरीका कैसा लग रहा है ये भी बताते रहें बस। हाँ, कुछ जो बच्चे सोच रहे होंगे कि सर डायरेक्ट क्वेश्चन करवाएंगे, तुम्हारी सोच के हिसाब से अगर चल गए तो, तो फिर तुम्हें खुशी तो मिल सकती है, बट जो मैं सोचता हूं मैं थोड़ा अच्छा ही सोचता हूं, ये ध्यान रखना बस, ठीक है। हाँ ठीक है, चलिए भैया, तो एक बटे बीस हुआ, ये एक बटे चालीस हुआ, बात समझ में आ रही है ना? बहुत बढ़िया है। ये एक बटे बीस, ये एक बटे चालीस, इसके अलावा आते हैं। अच्छा पंद्रह परसेंट कैसे होगा? टेबल जानते हो, पाड़ा जानते हो पंद्रह का? और साढ़े सात परसेंट क्या होगा? सोच समझ कर जवाब देना, और ये रटने वाला काम नहीं है, समझने वाला काम है जो बच्चे समझ नहीं पाते हैं या कोई समझाता नहीं है उनको। पैंतीस परसेंट क्या होगा? फिर सत्रह पॉइंट पांच बता दो क्या होगा। अरे गुरुजी इतना डीप तो हम सोचे ही नहीं। सोचिए सोचिए, और ये एक सेकंड में हो जाएगा। बताओ आप, मतलब आप ये सोच भी नहीं सकते थे कि आप बिना पेन चलाए भी कर सकते हो। टाइम लगता है लेकिन, है ना। पचपन परसेंट को क्या बोलेंगे, सत्ताईस पॉइंट पाँच को क्या बोल देंगे, पैंसठ को क्या बोल देंगे, बत्तीस पॉइंट पाँच को क्या बोल देंगे, पिचासी को क्या बोलें।
बयालीस पॉइंट पाँच को क्या बोल देंगे? पहले इनको कर लो, चलो। एक एक करके, एक एक करके, एक एक करके, एक एक करके, एक एक करके महाराज, कोई जल्दबाजी नहीं, धक्का मुक्की कोई नहीं करेगा। करत करत अभ्यास के जड़मती हो सुजान। सर ये तो तीन गुना लग रहा है, पहाड़ा पांच का पहाड़ा पांच तिया पंद्रह होता है, तो मैंने कहा बस तीन बटे बीस। पांच सत्ते पैंतीस होता है सर सात बटे बीस। सर पांच के पहाड़े में पनाम पैंतालीस होता है नौ बटे बीस। पांच के पहाड़े में ग्यारह पंजे पचपन होता है ग्यारह बटे बीस। पांच के पहाड़े में तेरह बटे बीस और पांच के पहाड़े में सत्रह बटे बीस। इसका आधा तीन बटे चालीस साढ़े सात, इसका सात बटे चालीस, इसका नौ बटे चालीस, इसका ग्यारह बटे चालीस, इसका तेरह बटे चालीस, इसका सत्रह बटे चालीस। हर चीज का इलाज है, इलाज मिल रहा है, क्लियर है? तो ये सारी चीजें। अब सर और क्वेश्चन कैसे बनते हैं, अब थोड़ा सा अब आते हैं परसेंटेज ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ। अब मैं आपको सिखाऊंगा ट्रांसफॉर्मेशन। ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है सर, आइए लेट सपोज मैंने आपके सामने लिख दिया 232.5 percentage. What about 232.5 percentage? मैंने आपके सामने ये लिख दिया। अगला मैंने आपके सामने क्वेश्चन लिख दिया 137.5 परसेंटेज। अब इनको फ्रैक्शन में क्या कहेंगे, क्योंकि आप इतनी बड़ी संख्या का गुणा करने तो नहीं बैठ रहे हो, इसीलिए परसेंटेज काम की चीज है। आप इतनी बड़ी संख्या का गुणा करने तो नहीं बैठ रहे हो ना। कैसे क्वेश्चन आते हैं उनका एग्जाम्पल भी मैं अभी आपको दूंगा, पहले आप इसको सॉल्व करके बताइए। अच्छा लग रहा है लाइक भी करिए। आपको मेरा जो बैच लेना है वो आज ले लेना, आपको आज ही प्राइस केवल फाइव डबल नाइन है, लेकिन वो दोबारा नहीं होगी, फिर दो मिलियन कर दोगे तब होगी, है ना। हाँ, जिनको भी लेना है।
सर एग्जाम तक चलेगा क्लास, एग्जाम के बाद भी चलेगा, फिर फिर technician के लिए चलेगा, चलता रहेगा, बस छूटेंगे नहीं ना, मतलब तैयारी ऐसी हो जाएगी कि यार आप नहीं जा पाओगे। मैं वही तो कह रहा हूं कि दस जगह भटकने का सिस्टम ही खत्म कर दो आप, पहली बात तो, क्योंकि आपके पास डेटा लिमिटेड है, पैसा लिमिटेड है, टाइम लिमिटेड है, अनलिमिटेड आपके पास कुछ भी नहीं है। अनलिमिटेड है तो वो चीज जो ठालीपन है उसके बाद आप बच्चा सिलेक्शन नहीं ले सकता, जिसको सिलेक्शन लेना है वो एक जगह पढ़ता है। ये बात आप सत्य मानते हो नहीं मानते हो? हाँ, तो कमी नहीं होगी, एक्स्ट्रा ही मिलेगा। हाँ। अब आपके सामने सर इसको कैसे करूं सॉल्व? भाई देखो इसको ऐसे किया जाता है, इसको ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। जैसे 200 परसेंटेज प्लस बत्तीस पॉइंट पांच, हम्म और क्या, एक सौ सैंतीस को लिख दिया 100 परसेंटेज प्लस सैंतीस पॉइंट पांच। सर इसका कोई यूज आता होगा पेपर में? सबर कर लो भैया, आपके पूछते यही क्वेश्चन है, पूछते ही ऐसे हैं। देखिए 200 परसेंट को क्या बोला जाएगा? दो, क्योंकि 100 परसेंट को अगर एक बोला जाता है तो 200 परसेंट मतलब दो, 300 परसेंट मतलब तीन, 400 परसेंट मतलब चार, साढ़े चार सौ परसेंट मतलब साढ़े चार, साढ़े तीन सौ परसेंट मतलब साढ़े तीन, ऐसे होता है। कॉन्सेप्ट है ये तो भैया, आपको कुछ नहीं करना है इसमें, कॉन्सेप्ट है ये। दो बत्तीस पॉइंट पांच कितना होता है? अब बत्तीस पॉइंट पांच किसको पता है यार? ये सोचो, मैं देखता हूं ये पैंसठ का आधा है यार ये, और पैंसठ कितना होता है? पांच का तेरह गुणा तेरह बटे बीस, और तेरह बटे बीस का आधा तेरह बटे चालीस, तेरह बटे चालीस, क्या बात है सर। ये कैसे आएगा? यहां से सोचने पर आ जाएगा। चलिए अब मैं इसको देखता हूं अस्सी तिरानवे बटे चालीस। सर पेपर में क्वेश्चन कैसे पूछेगा? पेपर में क्वेश्चन कैसे आएगा? पेपर में, पेपर में क्वेश्चन कैसा आता है जरा देखना। चौसठ सौ का दो सौ बत्तीस पॉइंट पांच परसेंटेज बताइए, चौसठ सौ का दो सौ बत्तीस पॉइंट पांच परसेंट बताइए। ऐसे क्वेश्चन पेपर में आपके पूछे जाते हैं। ये alp का लेवल है, जो परसेंटेज के जो दो दो क्वेश्चन आते हैं उनमें से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट इसी परसेंटेज फ्रैक्शन पर आता ही आता है। अभी मैं आपको बताऊंगा अभी। हाँ, आज से लोगे तो आज से एक साल का वैलिडिटी है उसका, तो फायदा मिल गया होगा आपको। सर चौसठ सौ था और चौसठ सौ का डायरेक्टली 93 अपॉन फोर्टी कर दिया। यहां से देखो सर 160 आ गया, और 16 का गुणा करना कंपेरेटिवली आसान है और इकाई अंक से भी कर सकते हो। तो सोलह तिया अड़तालीस, सोलह नम्मा एक सौ चौवालीस और चार एक सौ अड़तालीस, चौदह हजार आठ सौ अस्सी।
ये इसका फायदा है, आप समझे? आप नहीं समझ में आएगा जब तक मैं आपको दिखाऊंगा नहीं, कैसे समझ में आएगा बताओ कि फायदा क्या है इस चीज का। तो इस चीज का फायदा ये है, इस चीज का जो फायदा है वो ये है, ट्रांसफॉर्मेशन का फायदा क्या है, वो ये फायदा है। Understand, understand my dear, clarity मिली आपको? यस या नो? वेल डन, गजब, बहुत अच्छे। और जो बच्चों ने पढ़ा हुआ है फाउंडेशन में उनको रिवीजन भी मिल रहा है प्रॉपर। ओके, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही छात्रों? एक बार आप प्लीज यस कर दीजिए सर, मजा आ गया, एक बार प्लीज, उससे मोटिवेशन बढ़ेगा, हम सबका बढ़ेगा। और ये तो शुरुआत है, पिक्चर तो बहुत अच्छी होने वाली है। हाँ देखिए, अब सर इसको करवाओ, तो मैंने कहा इसको आप बताओ क्या होगा ये, तो 100% तो सर एक होता है और सैंतीस पॉइंट पांच, बत्तीस पॉइंट पांच नहीं, डोंट कंफ्यूज, सैंतीस पॉइंट पांच तीन बटे आठ होता है और बत्तीस पॉइंट पांच, बत्तीस पॉइंट पांच कितना होता है, तेरह बटे चालीस, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव है। तो कंफ्यूज नहीं होना, इसलिए मैं दे रहा हूं, क्योंकि बच्चा कंफ्यूज रहता है इसमें हमेशा। तीन बटे आठ, तो it will be eleven by eight. इसका भी सेम ऐसे आ गया, तो पता होना चाहिए, आप गुणा करने बैठोगे तो हो लिया फिर आपका काम, है कि नहीं? गुणा करने में टाइम लगता है पेपर में, गुणा करने में लगता है टाइम, इसलिए ठीक है। ट्रांसफॉर्मेशन क्लियर हुआ? एक दो एग्जांपल और देते हैं ट्रांसफॉर्मेशन के, है ना, एक दो एग्जांपल और देते हैं ट्रांसफॉर्मेशन के, फिर आगे चलेंगे, ठीक है। हम्म। क्लास थोड़ी लंबी जाएगी, परेशान मत होना, है ना। आइए मैं बोलता हूं रैंडम, रैंडम लेके चलता हूं, ले 166.66 परसेंटेज, इसका ट्रांसफॉर्मेशन करके बताओ जरा। क्वेश्चन दे दिया मैंने, आ, 383.33 परसेंटेज, इसका ट्रांसफॉर्मेशन करके बताओ जरा। हम्म। 475 परसेंटेज। फिर भी मैं थोड़ा सा लेवल अप करके चलूंगा, थोड़ा सा लेवल, थोड़ा ज्यादा लेवल नहीं, बिल्कुल alp ओरिएंटेड हम क्लास ले रहे हैं, ध्यान रखना। हाँ, फिर इसके बाद आगे चलेंगे ना।
बहुत अच्छे। तो सर ये तो आवतवानी, मैंने कहा भाई आवतवानी तो hundred percent plus sixty six point six six percentage, hundred percent बराबर आपका हो गया one, sixty six point six six percentage यानी कि two by three, it win five by three, three eighty three point three three, three eighty three मतलब तीन सौ percentage plus eighty three point three three, तीन सौ परसेंटेज का मतलब three, eighty three point three three का मतलब फाइव बाई सिक्स, छः तीन अठारह और पाँच तेईस बटा छः, ठीक है। Four seventy five, four seventy five को आप लिख सकते हो साढ़े चार सौ परसेंटेज प्लस पच्चीस परसेंटेज, आप लिख सकते हो चार सौ percentage plus seventy five percentage, आप जो मर्जी चाहे लिख सकते हो, आंसर सेम ही आएगा। तो यहाँ मैं लिख सकता हूँ चार और पचहत्तर परसेंट होता है तीन बटे चार, तो सोलह और तीन उन्नीस बटे चार, ये हो जाएगा सर सौ प्लस चौदह पॉइंट अट्ठाईस, सौ को लिख दिया एक, चौदह पॉइंट अट्ठाईस को एक बटे सात, यानी कि सर ये हो गया आठ बटे सात। सारी की सारी चीजें नोट डाउन कर ली हों और समझ में आ गई हों तो कृपया करके एक बार आप यस कर दें। फिर अब हम अगला स्टेप फॉरवर्ड कर रहे हैं और आगे चल रहे हैं परसेंटेज के चैप्टर में, थोड़ा सा जो रिवीजन टाइप हम ले रहे हैं उसमें। ट्रांसफॉर्मेशन क्लियर है तो एक बार थम्स अप कर दें, केवल थम्स अप कर दें। सर ट्रांसफॉर्मेशन क्लियर है बिल्कुल और अच्छे से समझ में भी आ गया है और हमें ठीक है, ठीक लग रहा है, अच्छा लग रहा है। धीरे धीरे हम और इम्प्रूव करेंगे, विद प्रैक्टिस इंप्रूव करेंगे, विद फाउंडेशन इंप्रूव करेंगे। जो भी बच्चे हैं, हाँ बस इंप्रूव करना है, क्योंकि तैयारी हमें इस साल नौकरी लेने की करनी है, ये ध्यान रखना। इस साल हमें नौकरी चाहिए, अगर ये मन में ठान लिया तो ठान लिया, मान लिया तो मान लिया, फिर मुश्किल क्या आसान क्या है ना। चलिए आइए, तो बस अब बस करना है तो करना है बस, है ना। चलिए अब अगला है कॉन्सेप्ट। अगला कॉन्सेप्ट ये है परसेंटेज का कि कभी भी जैसे कि मैं ए का बी परसेंट कर रहा हूं तो क्या मैं इसको लिख सकता हूं बी का ए परसेंट? क्या मैं इसको लिख सकता हूं ए बी परसेंट? क्या मैं इसको लिख सकता हूं बी ए परसेंट? तो आपका जवाब होना चाहिए गुरुजी हाँ आप लिख सकते हो, गुरुजी हाँ आप लिख सकते हो। क्यों लिख सकता हूं मैं अब उसके ऊपर कारण बताऊंगा और उस कारण को आप काफी लोग अप्रिशिएट करेंगे और इस पर कैसे क्वेश्चन बनते हैं पेपर में वो बताऊंगा। एग्जाम में एग्जामिनर जो सोचता है ना, वो सोचता है कि बच्चा है बेवकूफ, बच्चा है गधा, लेकिन बच्चा गधा नहीं है, बच्चा पढ़ रहा है। अब तो क्या होता है कि ये तीनों चीजें अलग-अलग होती हैं, ये ए है, ये बी है और ये परसेंटेज है, और ये तीनों चीजें आपस में गुणा है।
तो आपको टेंशन नहीं लेनी ये परसेंटेज इसके साथ गुणा हो जाए या इसके। सर इसका एग्जाम्पल दो सर, हम समझ में नहीं आ रहा। मैं देता हूं भाई, क्या टेंशन ले रहे हो यार आप। अगर मैं बोल दूं कि 135 परसेंटेज ऑफ 20, तो आपको कंपेरेटिवली ये क्वेश्चन सॉल्व करने में टाइम लगेगा। मैं एग्जांपल दे देता हूं आपको, तीन सौ अड़सठ परसेंटेज, तीन सौ अड़सठ परसेंटेज ऑफ 25, आपको टाइम ज्यादा लगेगा। मैं एग्जांपल दे देता हूं आपको, तेरह सौ चौरासी परसेंटेज ऑफ सैंतीस पॉइंट पांच, आपको टाइम ज्यादा लग जाएगा। लेकिन ये सोचने का फर्क है। एग्जामिनर ये आपके दिमाग से खेलने चाहता है और दिमाग से हम खेलने नहीं देंगे उसको। क्यों? हम यहाँ भजिया तलने थोड़ी आए हैं यार, हैं? भजिया तलने आए क्या? कि लो भाई भजिया तल के खिला दो बच्चों को। नहीं भाई, हम आए हैं काम करवाने, ऐसा काम करवाने जो शायद कोई ना करवा सके। यहां तो नहीं करवाएगा, या तो वो पेड़ पढ़ाएगा, इस, इस चीज को भी पेड़ में देगा वो। और इससे बेहतर मैं कह रहा हूं ना आपसे कि जिस, जिन दुनिया के पेड़ में आप पढ़ोगे उससे बेटर क्वालिटी मैं आपको यहां दे दूंगा, बट मेरा फाउंडेशन अलग है। अगर वाकई में सीखना चाहते हो ना, ज्वाइन कर लेना, आज ऑफर चल रहा है, मजा आ जाएगा, ये गारंटी है। हाँ, यहाँ पूरा रिवीजन हो जाएगा और वो दोनों चीजें चलेंगी, वो जहां जो परसेंटेज पढ़ लेगा वो यहाँ करेगा, ऐसा है बात, ठीक है। अब सर यहाँ क्या कहना चाहते हो आप? मैं ये कहना चाहता हूं बच्चों, 135 आया, ये परसेंटेज इसको दे दो ना, आ, इससे फायदा क्या मिलेगा आप ही बताओगे, फायदा क्या मिलेगा आप ही बताओगे। 368, इस 25% को बना दो ना सर, कोई फर्क नहीं पड़ता, ए का बी परसेंट हो या बी का ए परसेंट हो या ए बी परसेंट हो या बी का ए, कुछ फर्क नहीं पड़ता, सब गुणा में है। अच्छा तेरह सौ चौरासी परसेंट निकाल लोगे क्या? नहीं निकाल पाओगे, तो क्या कर लो। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? अरे कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? क्या चीज समझ में आई? जो मेन चीज है वो समझ में आई क्या? मेन चीज ये है, कैलकुलेशन को फास्ट करता है सर, इसलिए ये बताया जा रहा है। आपको लगता होगा सर परसेंटेज में ये क्यों, परसेंटेज का पार्ट है कैलकुलेशन फास्ट करने के लिए। वेरी गुड। नहीं रॉयल सत्यम, मेरा बैच ऐसा है ही नहीं कि एक बार ले लो बार बार लो। एक बार ले लिया एक साल की गई, और फिर उसके बाद दोबारा पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी क्योंकि उतना अच्छा पढ़ाया गया उसमें। इसलिए तो भाई एनटीपीसी के लिए अलग से थोड़ी ऐसा करता ही नहीं मैं काम, वरना ऐसा करना होता तो मैं फिर बैच ही लेकर आता ना, मैं फ्री में क्यों पढ़ाता। पाँच दूनी दस और पाँच सत्ते पैंतीस, तीन सौ अड़सठ इंटू एक बटे चार, चार नाम छत्तीस, चार दूनी आठ, और तेरह सौ चौरासी तीन बटे आठ, तो आठ एकम आठ, बचे कितने, पाँच, आठ सातु छप्पन, आठ तिया चौबीस, सर जी ये हो गया फाइव वन नाइन। तो ये कैलकुलेशन में आपको फायदा मिलता है। नोट कर लिया, ये पॉइंट समझ में आ गया, एक बार आप यस कर दें सर ये वाला पॉइंट भी हमें क्लियर हो चुका है और बहुत अच्छा लग रहा है। और एक एक स्टेप बाय स्टेप चीजें करेंगे अपन, है ना, तो आपको ऐसा लगेगा भी नहीं कि आपको रिवीजन नहीं हो रहा, ऐसा लगेगा ही नहीं, आपको लगेगा बढ़िया पढ़ रहे हो आप। हाँ देख लो आप, कमी कम, कोई कमी नजर नहीं आएगी, कोई आ ही नहीं सकती। चलिए आगे चलते हैं। सर आगे क्या है? आगे ये है कि जैसे कभी कुछ आपसे बोल दिया ए बी का कितना परसेंट है, इंग्लिश मीडियम वाले सपोर्ट करें, ए बी का कितना परसेंट है, what percentage, what percentage, English बता दो यार इसकी, यार माथा फोड़ी होती है ज़्यादा, इसलिए हिंदी बढ़िया अपनी, कि बी ए का कितना परसेंटेज है। हालांकि मेरे बच्चे स्टूडेंट इतने अच्छे हैं, देखो आप खुद लिख देंगे सर ऐसे ऐसे हैं। हाँ चलिए, ए बी से, हाँ, ये मैं लिख सकता हूँ कितना परसेंट अधिक है, ए बी से कितना परसेंट अधिक है, what percentage A is more than B, है ना, ये तो सही लिखा मैंने, ये भी ठीक ठाक ही लग रहा है मेरे को। हम्म, A is what, ah very good engineering Babu, A is what percentage of B, A is what percentage of B. Thank you guys, love you so much. A is what percent of B, B is what percent of A, A B से कितना अधिक है और बी ए से कितना परसेंट कम है, what percentage B is less than A. Okay, तो ये नॉर्मल चीजें हैं, हाँ नॉर्मल ही तो है।
चलिए, कई बच्चे बुक की बात कर रहे हैं, सर बुक की प्रैक्टिस वो भी होगी, का भी प्लान है, वो कर लेंगे, है ना, वो भी होगी, चिंता मत करो, बिल्कुल चिंता मत करो भाई मेरे। ये जो अपनी बुक है ये वाली मैथ्स बाई railway maths की बुक है, इसमें सारे हैं, ये आप ले सकते हो, फ्लिपकार्ट पर आपको मिल जाएगी। इसकी भी प्रैक्टिस मैं करवाऊंगा, लेकिन टाइम आने दो। टाइम कब आएगा सर? पेपर से दो महीने पहले इसी का ही चलेगा, साढ़े तीन चार महीने में मैं ये ख़त्म कर दूंगा, दो महीने बचेंगे, ये चलेगा, ठीक है, हाँ लास्ट में, लेकिन ठीक है। तो पहले कर तो लो, पहले सिलेबस तो करो पहले। यही तो मैं समझाना चाहता हूं कि आप, पता है बच्चा क्या सोचता है, बच्चे की नेगेटिविटी ये है कि बच्चा सोचता है चलो फॉर्म भर दिया, अब सबसे पहले मॉक टेस्ट, फिर बुक, फिर उसके बाद में क्या कहते हैं कंपैरिजन, यार तूने कितने मॉक टेस्ट लगा लिए, तेरे कितने नंबर आ रहे हैं, तेरे कितने नंबर आ रहे हैं। फिर लास्ट में मैं उस बच्चे से पूछता हूँ बेटा तेरा सिलेबस कंप्लीट है क्या? सिलेबस बगल वाले भैया ने तो नहीं करा था सिलेबस। मैंने कहा बेटा वो पहले अटेम्प्ट दे चुका है, उसको तो आता है सब, तेरा है? सर मुझे तो पता ही नहीं था सिलेबस कंप्लीट करते हैं, मुझे तो यही लगा था कि पहले मॉक टेस्ट, फिर किताबें लगाते हैं, फिर किताब खरीद लाते हैं बाजार से। हाँ जितने में कोर्स हो सकता था ना उसका, इतने में तो वो पैसा खर्च कर चुका होता है, जिसका कोई लॉजिक नहीं है, जिससे सिलेक्शन ही नहीं होगा उसका। जितने में वो कोर्स खरीद के पढ़ना पढ़ सकता था ना, वो वो इतना सब कुछ कर देता है। मैं ले भाई लुटिया मंज गई ना भाई, वो भैया ले गया सिलेक्शन तेरा। इसलिए भैया जो चीज जिसका समय है वो तब होगी, उसका वही नहीं हुआ जो मेन था सिलेबस। ये क्या होता है सर? आ जाओ, ए बी का, तो कौन नीचे आएगा कौन ऊपर आएगा? ए बी का भिन्न को परसेंटेज में बदलना है, सौ का गुणा कर दो। किसका? बी का। किसका? बी का। बी ए का, बी ए का, किसका? ए का, गुणा सौ। ए बी से कितना ज्यादा, ए बी से कितना ज्यादा, किससे? बी से। कौन ज्यादा है? ए ज्यादा है, तो ए माइनस बी करना है। नीलेश नाम से एक बच्चा है, सर एएलपी एग्जाम से पहले सिलेबस खत्म होगा या नहीं होगा? बेटा ये चला ही एएलपी के लिए रखा है। गजब नीलेश, कहां से आते हो तुम और क्या खाते हो तुम भाई? बी ए से कितना परसेंटेज कम है? बी ए से कम है तो बी ए से कम है ना, बी ए से कम है तो ए ज्यादा है, लेकिन यहां ए आएगा नीचे। क्यों आएगा ए पहले बता दो, यहां नीचे ए क्यों आया लास्ट वाले में? हाँ, technician के लिए भी काम आएगा पुतुल। एक्चुअल में technician के लिए आपके पास समय है, अगर आप फाउंडेशन कवर करना कर लोगे ज्यादा बेटर रहेगा। बहुत समय है ना, अक्टूबर नवंबर में होगा कुछ, है ना, तो समय काफी है देखा जाए तो। तो पढ़ाई यहाँ कर सकते हो, बट फाउंडेशन से आप कंठस्थ हो जाओगे। कंठस्थ मतलब कोई दिक्कत नहीं आएगी। इससे पहले technician और alp एक जैसे ही होता था, तो जो मैं क्वेश्चन alp के लिए कराऊंगा वो technician के लिए भी काम आएंगे। आपको पता है क्यों? क्योंकि पहले तो एक ही पेपर होते थे ना, अभी अभी इस साल अलग अलग किया है इन लोगों ने तो। तो नीचे ए क्यों आया? क्योंकि ए से बोला गया है, जिससे बोला जाए, जिससे बोला जाए वो नीचे आता है, जिसका बोला जाए वो नीचे आता है, जिसका बोला जाए वो नीचे आता है। ओके, सो यहां तक जो मैंने चीजें पढ़ाई हैं क्या आपको समझ में आई हैं? एक कॉन्सेप्ट ये और आता है, आपको पता होगा, जैसे कि जैसे कि साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट का इंक्रीमेंट, साढ़े बारह परसेंट का इंक्रीमेंट, इंक्रीमेंट का मतलब होता है वृद्धि, और पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट की कमी, कमी को बोलते हैं डिक्रीमेंट। ये भी एक बार आप बता दो फटाफट से, और इसको आप फ्रैक्शन वैल्यू में बता सकते हो, नॉर्मली बता सकते हो सौ मानकर, जैसा आप चाहो, है ना। Thirty seven point five percent का डिक्रीमेंट और फोर्टी परसेंट का इंक्रीमेंट। तो बेसिकली ये कुछ है नहीं, बट एक बार तो समझाना पड़ेगा ही पड़ेगा। एक बार समझ में आ जाएगा तो फिर ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी आने वाले समय में। और लगातार आपको क्लास लेनी है, नौ बजे साइंस की, दस बजे रीजनिंग और ग्यारह बजे आपकी मैथ्स, नौ दस ग्यारह। रेगुलर पढ़ोगे तो रिजल्ट आ जाएगा, नहीं पढ़ोगे तो फिर घूमते रहो, घूमने में तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा ना किसी को। फिर वही बच्चे छट जाते हैं कि भाई जिनका नहीं होना होता है वो रेगुलर नहीं पढ़ते हैं बस। तो पच्चीस, साढ़े बारह परसेंट का क्या मतलब है? साढ़े बारह परसेंट का मतलब होता है एक बटे आठ। बेस को आठ मान लो, इंक्रीमेंट हो रहा है तो आठ से नौ, ये आना चाहिए भाई, हर बच्चे को आना चाहिए। सर मैं इसको अगर ऐसे ना मानूं तो, अगर बेस को सौ मानोगे तो सौ का साढ़े बारह यानी कि एक सौ बारह पॉइंट पांच, सौ से साढ़े बारह, पच्चीस परसेंट यानी कि एक बटे चार होता है, तो चार में फिर एक की कमी, चार में फिर एक की कमी यानी कि तीन, चार से तीन। ओके, अच्छा लग रहा है सर। वैसे करूं तो सौ में पच्चीस की कमी यानी कि पिचहत्तर, तो आप जब इसका अनुपात बनाओगे तो आपका वही चार से तीन ही आएगा, पच्चीस से काट दोगे ना अनुपात बनाते वक्त। सैंतीस पॉइंट पांच होता है तीन बटे आठ, तो आठ में तीन की कमी, डिक्रीमेंट है ना, आठ में तीन की कमी कर दो, पांच रह गया, तो आठ से पांच कमी हो गई। चालीस परसेंट की वृद्धि, चालीस परसेंट होता है दो बटे पांच, क्योंकि एक बटे पांच होता है बीस परसेंट, उसका दुगना है ये, तो पांच में दो की वृद्धि यानी कि सात, और सौ में चालीस की वृद्धि यानी कि एक सौ चालीस, तो अनुपात यही आएगा। सर बैच की ऑफर कुछ दिन के लिए, अरे नहीं आज के लिए है बस यार, फिर वही वाली बात है, वो खुशी में दी थी हमने, वन मिलियन करी किए थे आप लोगों ने, इस वजह से, ठीक है। करता नहीं हूँ वैसे, आपको पता है मैं कम भर्ती नहीं करता हूँ, क्योंकि चीज़ें क्वालिटी है तो फिर वो उसमें कॉम्प्रोमाइज़ क्या ही करेंगे। आप जब ज्वाइन करोगे तो आपको लगेगा सर को लूट लिया हमने, सच बता रहा हूँ। हाँ चलिए, ओके, सो ये हो गया क्लियर। अब आते हैं क्वेश्चन पर। पहला प्रश्न, पहला प्रश्न, अब क्वेश्चन बना लीजिए भैया और अपने पेन पेपर ले लीजिए अपने पास। अब अब क्वेश्चन शुरू होने वाले हैं और हम सिलेक्शन की बात कर रहे हैं यहाँ पर। एएलपी में सिलेक्शन लेना चाहते हो, जुड़ जाओ, हाँ जुड़ जाओ। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पांच हजार का चौसठ परसेंट। चाहो तो डायरेक्टली भी कर सकते हो और इनडायरेक्टली भी कर सकते हो। सर कैसे करें? पांच हजार है और मैं वही क्वेश्चन करवा रहा हूं जो आपके एएलपी में आएंगे या आ चुके हैं या प्रीवियस ईयर के हैं। तो आप लोग ये मत समझना कि सर लेवल इतना हल्का क्यों है। मैं क्या कह रहा हूं, सब कुछ कवर हो जाएगा एएलपी से रिलेटेड, ये ध्यान रखना पहले ही। बत्तीस सौ आंसर है, ठीक है। हाँ ये एएलपी का लेवल है। कोई ये बोले सर लेवल डाउन है या लेवल अप है, जो है वो है। एक्चुअल आपको लेवल पता लग जाएगा कि यार ये आता है। सर एक्सपेक्टेड, मैं थोड़ा अप लेकर ही चलूंगा, मैं फिर बोल रहा हूं मैं थोड़ा सा अप लेकर चलूंगा, लेकिन लूंगा एएलपी के ओरिएंटेड ही, ठीक है। अगला प्रश्न आपके सामने है, पैंतीस सौ का अट्ठावन परसेंट। अब मैं कैलकुलेशन से बचना चाहता हूं तो मैंने क्या कर दिया, इस परसेंटेज को इसको दे दिया। क्यों? क्योंकि भैया मैं तो जानता हूं ना, पैंतीस गुणा अट्ठावन, अरे वाह, आ आ आ। अब, अब क्या करूंगा, क्या मैं इस दे, सामने देखो कैलकुलेशन, पैंतीस को क्या लिख सकता हूं मैं, सत्तर बटे दो, हाँ तो दो को काट लो फिर उनतीस। क्या बात है, ये चीज आपको आनी चाहिए। जैसे पैंतीस लिखा हुआ है तो सत्तर बटे दो लिख दिया। अब यहां इकाई अंक देखो तीन वाला आएगा और बीच से जीरो है, तो एक ही ऑप्शन है, बी ऑप्शन।
और बताना कितने सही हैं आपके। अगला करो, देखो सड़सठ सौ पचास का छप्पन परसेंट। अब अगर बच्चा समझदार है, थोड़ा सा भी समझदार हुआ ना बच्चा, तो फोड़ देगा इस क्वेश्चन को। क्यों? क्योंकि परसेंटेज का रोल ही इतना प्यारा है कि आप इतनी आसानी से बना पाओगे। बासठ पॉइंट पांच नहीं है, सड़सठ पॉइंट पांच है, और सड़सठ पॉइंट पांच कितना होता है? सत्ताईस बटे चालीस। अगर आपको मैं सही हूं तो, है ना, सत्ताईस बटे चालीस होता है। देखो <coughs> तो सर क्वेश्चन आसान हो गया। और क्या, यही तो नॉलेज होती है कि अगर ये सत्ताईस बटे चालीस है तो मैं सॉल्व नहीं करूंगा, अब मैं इसको लिखूंगा सत्ताईस बटे चालीस, चार से काटूंगा चौदह बार, और मैं बस जीरो वीरो कुछ नहीं देखूंगा, चौदह सत्ते अट्ठानवे, इकाई का अंक आठ वाला एक ही ऑप्शन है। तो आप लोग देखते हैं ना कि लोग बिना पेन चलाए कर लेते हैं, वो बेवकूफ नहीं होते हैं, वो कैसे करते हैं वो तरीका मैं आपको बता रहा हूं। कोई कहता है ना देखो दोस्तों जादू सिखा देता हूं, जादू सिखा देता हूं, कुछ जादू नहीं होता। अगर आपको पता है कि ये सत्ताईस बटे चालीस है जो कि है, सर वो तो परसेंटेज आ रहा है, वो छोड़ो ना मेरे भाई, उससे कोई लेना देना ही नहीं है हमें। बस हमें पता है कि सड़सठ पॉइंट पांच को लिखा जा सकता है सत्ताईस पॉइंट चालीस, सत्ताईस बटे चालीस, तो चार से काटो चौदह बार, और चार और सात का इकाई अंक आठ आएगा जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। सर पूरा सॉल्व करो, हमें तो नहीं मजा आ रहा। भैया फिर नहीं आ रहा तो फिर पूरा ही सॉल्व करना पड़ेगा और क्या। तो सर सड़सठ सौ पचास है और छप्पन बटे सौ है, तो ये हो गया sir sixty seven point five into छप्पन। लेकिन सुनो वो परसेंटेज में था, यहाँ परसेंटेज नहीं है, तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा सर जी सत्ताईस सौ बटे चालीस। हाँ तो आंसर आपका आ जाएगा सैंतीस सौ अस्सी। ठीक है, नेक्स्ट अच्छा क्वेश्चन है, ये बेहतरीन क्वेश्चन है, रिपीट होगा और इसका शानदार तरीका बताऊंगा आपको। सर 120 का 15 परसेंट, इतना शानदार तरीका देखना आप। सर 120 का सामने देखना, आप अपने तरीके से मत करना, फिर सीख नहीं पाओगे मेरे द्वारा। मैं कुछ सिखाने आया हूं यहां पर, है ना, और वो दिमाग चलने लग गया तो खेल नहीं कर दोगे क्या आप? हाँ कर दूंगा ना। तो 120 का 15 परसेंट किसके 40 परसेंट के बराबर है? आप कैलकुलेशन से पांच सेकंड में कर सकते हो, मुझे पता है आप इंटेलिजेंट हो, बट हमारी थोड़ी सी चीजें सीख लो, अच्छी रहेगी आपके लिए। सर जी परसेंटेज तो मैं कहता हूँ भाई परसेंटेज इसको उधार दे दे, बदले में इसकी तू जान ले ले, उधार दे दिया ले। गुरु जी ये क्या बात हुई फिर, अरे डट तो जा यार, डट जा डट जा। समझाने के लिए एक एक स्टेप लिखा जा रहा है। अब आप मेरे को बताओ कि भाई मैं ये कह दूं क्या कि अगर ये निकालना चाहते हो तो अगर ये 120 है तो इसमें से 40 परसेंटेज, परसेंटेज एक बार ही आएगा, तो अब ये जो तीन अलग होगा ये परसेंटेज में नहीं है, तीन गुणा पाँच पंद्रह, तो पैंतालीस यहाँ आना चाहिए।
<clears throat> जो ए इंटू बी वाला कॉन्सेप्ट है वो मैंने सिखाया आपको, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सेम तरीके से करना है। अब यार कुछ अब, अब पेन थोड़ा कम चलाओ, इसलिए तो मजा है। सर चौंसठ परसेंट के बराबर है अस्सी का अठारह परसेंट, डायरेक्टली डिवाइड कर दोगे, मेरे को भी आता है अठारह बटे आठ है, नौ बटे, नौ बटे चार है और दो पॉइंट पच्चीस है, लो आंसर आ गया। भाई मेरे को थोड़ी करना है पेपर में, पेपर में तो करना आपको है ना, तो कैसे करोगे आप, उसके ऊपर बात आते हैं। तो चाहो तो आपके पास तरीके अनेक हैं, लेकिन फिर भी मैं आपसे कहता हूं कि परसेंटेज इसको दे दो, अस्सी परसेंटेज का अठारह। चलिए आपको यहां क्या करना है, आपको चौंसठ बनाना है, तो चौंसठ बनाने के लिए आप चाहे आठ का गुणा कर लो, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं है, आप जो कर रहे हो वो ठीक है। यहां पर आप ये क्या कर सकते हो, इसको एक्स मान लो और ये बराबर करके चौंसठ का डिवाइड मार दो, परसेंटेज से परसेंटेज चला जाएगा, अस्सी इंटू अठारह बटे चौंसठ, ऐसे भी कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, खामखा क्यों करना दिमाग खराब। तो सरो सर ठीक है, यहां से कर लिया हमने, सोलह पंजे अस्सी और सोलह चौके चौंसठ, नब्बे बटे चार, बाईस पॉइंट पाँच। अगला करिए, डेढ़ सौ का साठ परसेंट किसके बराबर है, तो डेढ़ सौ का सिक्सटी परसेंट को हम लिखना चाहेंगे कि तीन बटे पांच आप लिखें, वो किसके बराबर है, सोलह सही सोलह पॉइंट छियासठ एक बटे छह। तो यहां से हम इसको करेंगे सॉल्व, तो ये पांच से कितनी बार जा रहा है, तीस तिया नब्बे, नौ छिकी चौवन, पांच सौ चालीस आंसर आ रहा है। तो कर पा रहे हो क्या, कर पा रहे हो? हाँ। अब आपका बढ़िया तरीके से अगला क्वेश्चन आपके सामने है, करके बताओ। हर क्वेश्चन आपके पेपर में ना मिल जाए तो मेरे से कह देना आप, यार यही कह सकता हूं मैं तो आपसे। हर क्वेश्चन आपको पेपर में मिलेगा, कोई तकलीफ आने दूंगा नहीं, इससे अच्छा क्या हो सकता है। कई बच्चे पूछते एएलपी, एएलपी निकलेगा सौ बार। किसी संख्या के 45 परसेंट का मान इतना है, तो किसी संख्या के 45 परसेंट का जो वैल्यू है वो 36 है। तो बताओ सर, छत्तीस सौ बटे पैंतालीस, तो नौ से काटना है, नौ से काटा मैंने इसको 400 बार, नौ से काटा मैंने इसको पांच बार, नौ पड़म पैंतालीस, नौ चौके छत्तीस, तो पांच से काटेंगे अस्सी आंसर आ गया कि वह संख्या क्या है, वो अस्सी है वो संख्या। शुरू में जो समय दे रहा हूं ना, आपको लग रहा होगा कि मैं इतनी आराम आराम से क्यों कर रहा हूं, समझाने और सिखाने के लिए, और कोई मतलब नहीं है। ठीक है, अगला क्वेश्चन करिए, किसी संख्या का पैंसठ परसेंट इतना है तो संख्या कितनी होगी? करो करो, दस तक कराऊंगा, फिर होमवर्क दूंगा पंद्रह क्वेश्चन। और कसम है आपको मेरी, मेरी, मेरी नहीं भाई, मेरी नहीं, कैंसिल कैंसिल नहीं, मेरी नहीं, तुम मेरे को ऐसी ऊपर पहुंचा दोगे, मेरी नहीं है भाई, है ना, कसम है आपको आपके एग्जाम की। चलो छोड़ो कसम वसम छोड़ो, है ना।
भैया होमवर्क कर लेना, नीचे कमेंट सेक्शन भर देना, समझ रहे हो? होमवर्क डेली मिलेगा, समझ रहे हो? किसी संख्या का पैंसठ परसेंट, तो पैंसठ परसेंट बराबर अगर आपको एक सौ छप्पन दे दिया मैंने, तो तेरह से काटा मैंने पांच बार और तेरह से काटा मैंने इसको बारह बार, तेरह एकम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस। अब संख्या क्या होती है? कोई भी संख्या हमेशा सौ प्रतिशत होती है, ये बात ध्यान रखना। सर सौ परसेंट कहाँ है, पांच परसेंट है, तो भैया बीस से गुणा कर दो चुपचाप। अच्छा बीस पंजे सौ हो जाएगा और यहाँ भी बीस से कर दोगे फिर आप। हाँ गणित कहती है भाई दोनों तरफ अगर गुणा कर रहे हो ना तो सेम संख्या का गुणा कर दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो सौ परसेंट की वैल्यू होगी दो सौ चालीस। अगला कर दो, किसी संख्या का बाईस परसेंट पचपन के बराबर है। किसी संख्या का जो बाईस परसेंट है वह पचपन के बराबर है, तो हंड्रेड परसेंट निकालने के लिए क्या करो भाई, ग्यारह का भाग दे दो, ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह पंजे पचपन। और फिर से मैं कह रहा हूं ना कि पचास का गुणा करते ही आपका हंड्रेड परसेंट आ जाएगा, यानी कि ढाई सौ, ढाई सौ आ गया। अगला क्वेश्चन लीजिए कि किसी संख्या का तीस परसेंट अगर ये है तो आप डायरेक्टली सोच सकते हो कि तीन का भाग दूंगा तो तीन चौके बारह और तीन दूनी छह और बयालीस सौ या चार सॉरी चार सौ बीस, क्योंकि वो दस परसेंट हो जाएगा ना, दस सौ परसेंट आपका चार सौ बीस के बराबर। तो आपको अब पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे। अभी तक जो मैंने आपको सिखाया, आपको क्लास कैसी लगी पहले तो ये बताओगे आप मुझे कमेंट करके कि सर क्लास ऐसी लगी मेरे को, मेरे को अच्छा लगा। ये शुरुआत है डियर। आपको ये लग रहा होगा सर आसान है, तो उनको लग रहा होगा जिनको आता है, वो आना भी चाहिए। देखो alp निकालना है, पहली बात तो फोकस ये है हमारा, तो निकलेगा, सौ बार निकलेगा, पचास बार निकलेगा, जो भी बच्चा पढ़ेगा उसका निकलेगा। लेकिन जो बच्चा पूरा पढ़ेगा, नौ बजे हरीश एक्सप्रेस, दस बजे आकाश एक्सप्रेस, ग्यारह बजे Sahil Express, जिसने फाउंडेशन ले रखा है उसको उसके इसको इस बैच को रिवीजन के तौर पर लेना है, वो पहले कंप्लीट करेगा फिर रिवीजन करेगा, उसलिए बहुत अच्छा काम हो जाएगा उसका।
जिसको मैथ सीखनी है, जिसको रीजनिंग सीखनी है, वो आप फाउंडेशन में जा सकते हो बहुत अच्छे तरीके से, कॉम्प्रिहेंसिव। एएलपी के लिए यहां से कवर हो जाएगा सारा मामला। क्लास कैसी लगी जल्दी से बताओ, बैच कैसा लगा जल्दी से बताओ। लेकिन होमवर्क आपका दूंगा मैं डेली, अगर आप नहीं करोगे तो मुझे और खुद को निराश महसूस करोगे। मैं बहुत ऑनेस्ट टीचर हूं इस मामले में, मुझे होमवर्क चाहिए तो चाहिए। इन सभी प्रश्नों के आपको 20 से 25 मिनट लगने वाले हैं, अगर मन से बैठोगे ना तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा आपको, लेकिन आप करके लाओगे ना तो मेरे को बड़ी खुशी मिलेगी। ठीक है, तो ये 25 तक होमवर्क है, यानी कि 15 क्वेश्चन आपके होमवर्क हैं। इसकी पीडीएफ अभी हम टेलीग्राम चैनल पर डाल देंगे, 10 मिनट बाद मैं टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ डाल दूंगा। मेरी रणनीति बहुत क्लियर है, मैं इस तरह से चैप्टर्स आपको करवाने वाला हूं, तो वो आपकी टेंशन नहीं है, वो मेरी टेंशन है। ठीक है भैया, आप लोगों के लिए मैं शॉर्ट वीडियोस भी देता हूं आपको, वो भी मैं देता हूं, वो मैं रेगुलर देता रहूंगा, जो कि आपको उलझाने वाले प्रश्न होंगे, बार बार पूछे जाने वाले होंगे, ट्रिक पर आधारित होंगे। तो जो भी आप इस वीडियो की रिकमेंड दोगे, ये मैं उसी उसी बच्चे के लिए बनाऊंगा वीडियो जिन बच्चों को रिकमेंडेशन होगी और जिस पर लाइक ज्यादा आएंगे। आप मुझे कमेंट कर देना कि सर इस कंटेंट पर वीडियो बनाओ। जैसे कि कोई पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर बहुत सारे कंसेप्ट होते हैं, उस कंसेप्ट को बोलोगे आप कि सर शॉर्ट वीडियो में मुझे उस कंसेप्ट पर वीडियो चाहिए आपकी, जो बार बार पूछे जाते हैं, एग्जाम में उलझाने वाले, ट्रिक्स पर आधारित, फॉर्मूला या डाउट वाले, कोई भी चीजें हैं, आप मुझे लाइक उस पर जितने आएंगे आप मुझे वो कमेंट कर देना है ना कि सर मुझे इस वीडियो, इस कंटेंट पर वीडियो चाहिए, आप मुझे प्लीज दीजिए। तो ये आपके साहिल सर आपको करेंगे। ठीक है भैया, चलिए साथ के साथ जो बच्चा हमारी टेस्ट सीरीज में जुड़ा हुआ है, नहीं जुड़ा हुआ है, टेस्ट सीरीज वाली एप्लीकेशन अलग है, क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज, उसमें आपको रेलवे की टेस्ट सीरीज लेनी है तो ले लेना, अभी सस्ती मिल रही है क्योंकि हमने वन मिलियन ऑफर भी चला रखा है वहां पर, तो वो आपको पूरे साल भर का मिलेगा, पूरा पैकेज बना रखा है मैंने, अफोर्डेबल कॉस्ट में है। हार नहीं मानना है, रीस्टार्ट हम कर रहे हैं, एक्सप्रेस बैच आपका बढ़िया चल ही रहा है, नौ बजे, दस बजे, ग्यारह बजे। यही नहीं, अभी और सुनिए, मिक्स क्वेश्चन की बहुत डिमांड आती है और मेरा फेवरेट, पर्सनली फेवरेट, जिसके बिना मेरा मन नहीं लगता, हमारा कैच द मैथ तीन बजे होगा। तीन बजे आप सभी लोगों का मैं इंतजार करूंगा। कैच द रीजनिंग छह बजे और कैच द साइंस रात को दस बजे। अब आप खुद बता दो, ऐसी तैयारी के बाद भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा क्या? बताओ आप, ऐसी तैयारी के बाद भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा? होगा, सौ बार होगा, ध्यान रखना आप, क्योंकि यही होती है यार प्लानिंग कहते हैं इसको, है ना, जो हमने की हुई है आप लोगों के लिए। और इस तरह से डूब कर प्लानिंग, पहले बच्चों के लिए सपोर्ट किया, फिर प्लानिंग करी और फिर आपके सामने चीजें आए। रीस्टार्ट अति महत्वपूर्ण प्रश्न आपके तीन बजे चालू हो जाएंगे, आज से पहला सेशन है उसका। टेलीग्राम चैनल कौन सा है sir? Math by Sahil sir, quick tricks by Sahil sir official Telegram channel है। और अंजलि मैम का करंट अफेयर डेली कल से आ जाएगा छह बजे, ठीक है, कल से छह बजे डेली आएगा। तो करंट अफेयर डेली दस से बारह मिनट ही देने हैं, करंट अफेयर में टाइम वेस्ट नहीं करना ज्यादा। मैम आपको बहुत अच्छा करंट अफेयर पढ़ाती हैं और उसकी पीडीएफ आपको एप्लीकेशन पर शाम तक अपलोड हो जाया करेगी, quick tricks by Sahil sir application पर, ठीक है। चलिए <clears throat> और भैया सभी एग्जाम के लिए अपना फाउंडेशन बैच लो, अभी ऑफर चल रहा है। आरआरबी बैच पर भी ऑफर चल रहा है, जिसमें आपको देखो जीके भी मिलती है। कई बच्चों को यही नहीं पता, उनको लगता है केवल मैथ, रीजनिंग और साइंस मिल रही है। नहीं, जीके भी मिल रहा है और बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग भी मिलेगा आपको, है ना। तो आरआरबी बैच में ऑफर चल रहा है, वो आप ले लेना। और बेहतरीन तैयारी के लिए मैथ का जो मेरा फाउंडेशन बैच है उस पर ऑफर चल रहा है आज, केवल आज रात को बारह बजे ये सब मैं बंद कर दूंगा ऑफर ऑफर क्योंकि मेरे को वैसे ही पसंद नहीं है। सेलिब्रेशन ऑफर है, नाउ और नेवर प्राइस, मात्र फाइव डबल नाइन में आपको मैं ये दे रहा हूँ अपना फाउंडेशन बैच। इसी तरह से कंप्लीट मिलेगा आपको जो क्लास हो गई है। जैसे कि मैंने बार बार बैच नहीं लेकर आया, इस बार तो बैच क्यों लेकर आऊंगा मैं, क्योंकि जब मैं अच्छा पढ़ा रहा हूं और वो अच्छी चीज आप तक पहुंच जाए, उससे बढ़िया क्या चीज है। और जो चीज लोग अब पढ़ाएंगे वो मैं फ्री में दे रहा हूं आपको। और बताओ आप, तो रेस तक मैंने पढ़ा दिया है, अर्थमेटिक हो गया, अब एडवांस मैथ मैंने यहाँ से शुरू कर दिया नंबर सिस्टम से। ये मेरी लाइव चल रही है क्लास, बढ़िया पढ़ा रहा हूँ मस्त, ये अभी पूरा चलेगा लाइव, आप आते रहो, कवर करते रहो। जनरल साइंस का बैच भी ऑफर में है, रीजनिंग का बैच भी ऑफर में है और जीके का भी है। तो पेड कोर्स में जाओगे, आरआरबी के अंदर मैथ, साइंस, जीके, रीजनिंग सब मिलेगा आपको, सब। इसमें अलग अलग लेते हो तो मैथ, रीजनिंग, साइंस, जीके, जीके का मैंने यहाँ लगा ही नहीं है, वो भी आपको अलग अलग भी ले सकते हो। <clears throat> तो आपको अभी ऑफर चल रहा है, वो आप ले लेना जिसको लेना है। कोई अगर क्वेरी आए तो इस नंबर पर कर सकते हो, लेकिन अभी ये नंबर थोड़ा सा जिस बच्चे की जो जो हमारी कॉलिंग टीम है वो शादी में गए हैं तो इस वजह से नहीं हो पाता है, ठीक है, कोई बात नहीं, आप तो अपना एप्लीकेशन पर जाओ और अपने कोर्सेज में जुड़ जाओ, quick tricks by Sahil sir पर, ठीक है। चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाइयों, जो बच्चा हमारे साथ रेगुलर पढ़ना चाहता है, सिलेक्शन का सपना देखता है, हाँ वो रेगुलर पढ़ो, ठीक है। चलिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और शॉर्ट वीडियो पे बता देना, हम क्लास भी लेंगे उसके लिए। Bye bye, love you all. कैसा लगा बताना है ना कमेंट करके। Bye bye.